Hello students, welcome to today's class. So today in this video we are going to cover some more topic of chapter 1 which is Python revision tour. और ये इस चैप्टर का Part 6 है। इससे पहले इस चैप्टर के 5 पार्ट बन चुके हैं। अगर आप लोगों ने वो 5 पार्ट नहीं देखे हैं तो देख लेना। उन पांचों पार्ट को एक प्लेलिस्ट में डाल रखा है मैंने। उस प्लेलिस्ट का लिंक जो है आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप लोग चेक कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज के इस वीडियो को और डिस्कस करते हैं इस चैप्टर के कुछ और टॉपिक्स को। तो लास्ट वीडियो को जो है हमने यहाँ पे एंड करा था, हम डिस्कस करने वाले थे flow of control. तो flow of control की बात करते हैं। Flow of control का मीनिंग क्या है? देखिए, पाइथन प्रोग्राम में जो statements होते हैं वो आपके सिक्वेंशली, सेलेक्टिवली या फिर इटरेटिवली एग्जीक्यूट हो सकते हैं। तो इस काम को करने के लिए पाइथन जो है वो आपको Construct प्रोवाइड करता है। कौन-कौन से Construct प्रोवाइड करता है? सीक्वेंस, Selection और इटरेशन Construct जो है वो प्रोवाइड करता है। तो चलिए इन तीनों Construct को वन बाय वन डिस्कस करते हैं। पहले बात कर लेते हैं सीक्वेंस की। तो सीक्वेंस का मतलब क्या है? देखिए, sequential Construct बोलिए या फिर sequential statement बोलिए, बात एक ही है। सीक्वेंस Construct में होता क्या है, जो statement होते हैं वो आपके एग्जीक्यूट होते हैं सिक्वेंशियली, मतलब कि जिस ऑर्डर में वो लिखे गए हैं उसी ऑर्डर में वो एग्जीक्यूट होते हैं। तो यहाँ पे इसको और क्लियरली समझने के लिए एक प्रोग्राम देख लेते हैं। देखिए, यहाँ पे जो है प्रोग्राम दे रखा है to calculate the area of rectangle, और यहाँ पे बोला गया है first enter the length and breadth of the rectangle, then calculate its area and print the result. मतलब क्या है, जो रेक्टेंगल है उसका एरिया आपको कैलकुलेट करना है और यूजर से जो है आपको लेंथ एंड ब्रेथ को एंटर करवाना है, उसके बाद में आपको एरिया को कैलकुलेट करके प्रिंट करा देना है। तो इस काम को करने के लिए जो हमारा प्रोग्राम है वो किस तरीके से बनेगा, देखिए यहाँ पे देख लेते हैं प्रोग्राम को। तो प्रोग्राम को बनाने के लिए सबसे पहले हम क्या करेंगे, लेंथ लेंगे। तो लेंथ के लिए यहाँ पे मैंने क्या करा है, एल नाम से वेरिएबल ले लिया, आप कुछ भी ले सकते हैं, और मैसेज दे दिया है मैंने यहाँ पे enter the length of rectangle. तो यहाँ पे जो है यूजर एंटर कर देगा रेक्टेंगल की लेंथ। इसके बाद में जो है ब्रेथ एंटर करवाएंगे, और ब्रेथ को एंटर करवाने के लिए यहाँ पे मैंने वेरिएबल ले लिया है बी नाम से, और यहाँ पे यूजर को मैसेज दे दिया है enter the breadth of rectangle. तो इतना काम करने के बाद में जो है हमें अब क्या करना होगा, एरिया को कैलकुलेट करना होगा रेक्टेंगल के। तो एरिया को कैलकुलेट करने के लिए क्या करेंगे, एक यहाँ पे वेरिएबल ले लेंगे, ए आर नाम से ले लिया है मैंने, आप किसी भी नाम से ले सकते हैं। तो मैंने यहाँ पे कर दिया A R equal L into B. L into B का मतलब है लेंथ इंटू ब्रेथ। तो लेंथ इंटू ब्रेथ हो जाएगा और जो रेक्टेंगल का एरिया होगा वो कैलकुलेट होकर कहाँ पर पहुँच जाएगा, ए आर वेरिएबल में। इसके बाद में सिंपली हम यहाँ पे प्रिंट Statement लगा देंगे और यहाँ पे प्रिंट में एक मैसेज दे देंगे the area of rectangle is, और उसके बाद में जो ए आर वेरिएबल था उसको प्रिंट कर देंगे। तो जो भी रेक्टेंगल का एरिया होगा वो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा हमारा। तो अगर आप इस प्रोग्राम को ध्यान से देखें तो आप पाएंगे कि जो प्रोग्राम है यहाँ पे जो Statement लिखे गए हैं जिस ऑर्डर में लिखे हुए हैं उसी ऑर्डर में ये एग्जीक्यूट होंगे। देखिए, पहले ये Statement लिखा गया है तो ये Statement एग्जीक्यूट होगा। ये जो यहाँ पे इस तरीके से आ रहा है ये पूरी एक लाइन है, और यहाँ तक जो आ रहा है ये पूरी एक लाइन है। तो यहाँ पे होगा क्या, ये वाली लाइन पहले एग्जीक्यूट होगी, फिर ये लाइन एग्जीक्यूट होगी, फिर ये लाइन एग्जीक्यूट होगी और उसके बाद में ये लाइन एग्जीक्यूट होगी। मतलब जिस ऑर्डर में हमने प्रोग्राम लिखा है उसी ऑर्डर में ये एग्जीक्यूट होगा, मतलब सिक्वेंशियली यहाँ पे एग्जीक्यूट होगा, सीक्वेंस वाइज यहाँ पे एग्जीक्यूट हो रही है लाइन। ऐसा नहीं है कि पहले ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हो जाएगी या फिर पहले ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हो जाएगी।
जो लाइन पहले लिखी हुई है वो पहले एग्जीक्यूट होगी, जो बाद में लिखी हुई है वो बाद में एग्जीक्यूट होगी। जिस ऑर्डर में लिखी हुई है उसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होंगी। अगर यहाँ पे हम बात करें इसका आउटपुट की, तो देखिए आउटपुट किस तरीके से आएगा। यहाँ पे आउटपुट देख लीजिए आप लोग, क्या होगा जैसे हम प्रोग्राम को रन करेंगे तो यहाँ पे हमें मैसेज मिलेगा enter the length of rectangle. तो हम रेक्टेंगल की लेंथ यहाँ पे एंटर कर देंगे, मान लीजिए मैंने कर दी 20। इसके बाद में दूसरा मैसेज मिलेगा enter the breadth of rectangle, तो यहाँ पे 40 कर दिया। जैसे ही 40 करके एंटर करेंगे तो क्या होगा, हमारे पास में रेक्टेंगल का एरिया आ जाएगा जो कि 800 इस तरीके से डिस्प्ले हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे क्या हुआ, पहले ये वाला Statement एग्जीक्यूट हुआ तो यहाँ पे ये हमें आउटपुट मिल गया, फिर ये वाला Statement एग्जीक्यूट हुआ तो इसका आउटपुट ये आ गया, और इसके बाद में जो है ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हुई एंड then जो है ये वाली लाइन एग्जीक्यूट हुई है। इसी तरीके से यहाँ पे हमें आउटपुट देखने को मिल रहा है। तो सिंपली हम कह सकते हैं sequential Construct में क्या होता है, आपका जो प्रोग्राम है वो सिक्वेंशियल ऑर्डर में एग्जीक्यूट होता है। जिस ऑर्डर में प्रोग्राम लिखा हुआ है उसी ऑर्डर में एग्जीक्यूट होता है। तो I hope आप लोग को सीक्वेंस Construct समझ में आ गया होगा कि किस तरीके से sequence Construct में जो है आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूट होता है। अब अगर हम बात करें सेकंड टाइप के Construct की, जो कि है हमारा Selection, तो बात करते हैं Selection में होता क्या है। देखिए तो Selection Construct की बात करें तो Selection Construct का मतलब है यहाँ पे जो एग्जीक्यूशन होगा Statement का वो डिपेंड होगा किस पे, कंडीशन पे। मतलब कंडीशन के अकॉर्डिंग ये जो है एग्जीक्यूट होंगे। कंडीशन अगर आपकी ट्रू होती है तो कोई सेट ऑफ Statement एग्जीक्यूट हो जाएगा, और अगर कंडीशन फॉल्स होती है तो कोई और सेट ऑफ Statement जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। मतलब यहाँ पे सारी चीज़ें जो है कंडीशन बेस्ड होती हैं। अगर कंडीशन ट्रू होगी तो कुछ Statement चलेगा और कंडीशन फॉल्स होगी तो कुछ और Statement एग्जीक्यूट होगा। अगर इसको और क्लियर करें तो आप इसको और अच्छे से रियल लाइफ एग्जाम्पल से समझ सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे देखिए मैंने एक एग्जाम्पल लिया है कि अगर जो ट्रैफिक लाइट रेड है तो आपको क्या करना होता है, स्टॉप होना होता है। मतलब जैसे आपने ट्रैफिक लाइट रेड देखी, आप क्या होते हैं, स्टॉप हो जाते हैं। और अगर ट्रैफिक लाइट जो है अब वो आपकी येलो है तो आपको पता है कि आपको वहाँ पे वेट करना है। एंड जैसे ही सिग्नल जो है आपका ग्रीन होता है तो आपको पता चल जाता है कि अब आपको जाना है। तो मतलब क्या हुआ, जो आपका एक्शन है वो पूरा कंडीशन पे बेस्ड हो रहा है। तो इसी तरीके से Selection में भी क्या होता है, जो यहाँ पे जो एग्जीक्यूशन होगा प्रोग्राम का, जो Statement एग्जीक्यूट होंगे वो पूरी तरीके से कंडीशन पे बेस्ड होते हैं। तो अगर हम बात करें पाइथन में Selection Statement की, तो पाइथन में जो है Selection Statement के कुछ टाइप्स होते हैं। कौन-कौन से टाइप होते हैं उनको देख लेते हैं। पहला जो है वो आपका इफ होता है, सेकंड जो है if else होता है, एंड थर्ड जो है if elif else होता है। तो तीनों को वन बाय वन डिस्कस करते हैं और उनके प्रोग्राम को भी हम साथ-साथ देखते चलेंगे। तो पहले बात कर लेते हैं इफ की। तो if statement में देखिए क्या होता है। If statement जो है वो आपका एक कंडीशन को टेस्ट करने के लिए यूज होता है कि जब आपको एक कंडीशन को टेस्ट करना है तो उस केस में आप if statement का यूज़ कर सकते हैं। तो कंडीशन अगर आपकी इवैल्यूएट होती है ट्रू तो क्या होगा, कोई जो सेट ऑफ Statement होंगे या जो इंस्ट्रक्शन होंगे वो आपके एग्जीक्यूट हो जाएंगे। और अगर आपकी कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो कुछ भी नहीं होगा, मतलब कोई भी Statement एग्जीक्यूट नहीं होगा। तो इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। सिंटैक्स में क्या है, यहाँ पे देखिए ये रहा इसका सिंटैक्स।
आप लिखेंगे इफ और इफ के बाद में कंडीशनल एक्सप्रेशन लगाएंगे, जो भी आपको एक्सप्रेशन लगाना है वो आप लगा देंगे। और उसके बाद में जो भी Statement आपको एग्जीक्यूट करवाने हैं कि यहाँ पे ये कंडीशन अगर ट्रू हो तो Statement एग्जीक्यूट हो जाए, वो आप यहाँ पे लिख देंगे इसके बॉडी के अंदर। तो I hope आप लोगों को इतनी चीज़ क्लियर होगी होगी। तो चलिए इसको थोड़ा सा एग्जाम्पल से समझते हैं, एक प्रोग्राम की हेल्प से इसको और क्लियरली समझते हैं। देखिए यहाँ पे जो है मैंने एक प्रोग्राम बनाया है और प्रोग्राम में क्या कराया मैंने, देखिए यहाँ पे एक वेरिएबल लिया है ए नाम से और यहाँ पे यूजर से बोला है एक एंटर करो नंबर किस टाइप का, इंटीजर टाइप का, क्योंकि यहाँ पे मैंने लिख दिया है इंट। तो इंटीजर टाइप का कोई भी यूजर यहाँ पे एंटर करेगा नंबर। अब जो है मैंने यहाँ पे if statement लगा दिया है और if statement में मैंने देखिए कंडीशन क्या लगाई है, if a less than 200, मतलब कि जो ए की वैल्यू यूजर एंटर करता है अगर वो 200 से कम है तो यहाँ पे हमारा मैसेज प्रिंट हो जाए the number is less than 200, ये प्रिंट हो जाए। तो इस केस में देखिए यहाँ पे जैसे हम प्रोग्राम को रन कराएंगे, मैंने देखिए यहाँ पे प्रोग्राम चलाया है, तो प्रोग्राम चलाने पे क्या हो रहा है, मैंने एंटर कराया 150, तो 150 क्या है, लेस देन है 200 से, तो इसीलिए यहाँ पे हमें मैसेज मिल गया है 150 is less than 200। अब अगर बात करें हम कि ऐसा नंबर यूज़र एंटर कर देता है जो कि 200 से ज़्यादा है, तो उसके लिए भी यहाँ पे क्या होगा, देखिए यहाँ पे मैंने क्या करा है, प्रोग्राम सेम ही है, प्रोग्राम में कोई चेंज नहीं है, पूरा प्रोग्राम सेम है, लेकिन जब यूज़र ने यहाँ पे जो नंबर एंटर करा है वो यहाँ पे 200 से ज़्यादा एंटर करा है, तो इस केस में आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कुछ भी आउटपुट नहीं आ रहा है। तो मतलब क्या हुआ, कंडीशन हमारी फॉल्स हो गई है। तो कंडीशन जैसी फॉल्स होती है तो कोई भी आउटपुट आपको if statement में नहीं मिलता है, और अगर कंडीशन ट्रू होती है तो जो भी Statement आपने वहाँ पे ब्लॉक में दे रखा होगा वो आपके एग्जीक्यूट हो जाते हैं। तो चलिए इसको मैं थोड़ा सा आपको प्रैक्टिकली भी चला के दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे जो है मैंने स्पाइडर आईडीई को ओपन कर लिया है। अब जो है यहाँ पे कोड लिखते हैं हम। तो मान लीजिए यहाँ पे नम नाम से एक वेरिएबल ले लेता हूँ और यहाँ पे जो है इंटीजर टाइप की एक वैल्यू एंटर करवा लेता हूँ यूज़र से। मैं यहाँ पे मैसेज दे देता हूँ यूज़र को, एंटर एनी नंबर, ठीक है, ये मैंने मैसेज दे दिया यहाँ पे। और यहाँ पे जो है इनपुट लगाना रह गया, इनपुट लगा देता हूँ मैं। यहाँ पे जो है हमारा इनपुट रहेगा, इनपुट इस तरीके से रहेगा ये हमारा, और थोड़ा साइज कम कर देता हूँ। अब जो है यहाँ पे मैं कंडीशन लगा देता हूँ, मैं लगाता हूँ if num less than 500। यहाँ पे मैंने जो है लेस देन 500 रखा है, तो यहाँ पे क्या होगा, यूज़र अगर 500 से कम करता है तो यहाँ पे मैसेज प्रिंट हो जाए the number is less than 500। तो मैं यहाँ प्रिंट कर देता हूँ, print the number is less than 500।
यहाँ पे ये मैसेज दे दिया मैंने। अब जो है यहाँ पे इसको रन करते हैं, सेव कर देता हूँ पहले इसको और इसको रन कराते हैं। तो देखिए यहाँ पे जो है हमें बोल रहा है एंटर एनी नंबर, इसका साइज़ थोड़ा सा बड़ा कर देता हूँ, ठीक है, यहाँ पे ले चलते हैं। अब देखते हैं, तो यहाँ पे मान लीजिए मैं एंटर करता हूँ टू फिफ्टी, टू फिफ्टी मैंने यहाँ पे एंटर कर दिया है। तो देखिए यहाँ पे आ गया है the number is less than 500। अब अगर मान लीजिए मैं यहाँ पे इसको दोबारा से रन करूँ और एंटर करता हूँ नंबर 500 से ज़्यादा, तो यहाँ पे देखिए क्या होगा, कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा। यहाँ पे मैं कर देता हूँ 600, तो देखिए जैसे एंटर करूँगा तो कुछ भी आउटपुट नहीं आएगा। देखिए मैंने एंटर करा है तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कोई भी आउटपुट यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिला है। तो यही होता है हमारा if statement में। तो I hope आप लोग को if statement समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं if else statement की। तो देखिए if else statement को हम कभी यूज़ करते हैं। If else statement जो है वो दो कंडीशन को टेस्ट करने के लिए यूज होता है। मतलब क्या है, अगर कोई कंडीशन यहाँ पे ट्रू होती है तो कुछ statement जो है वो आपके एग्जीक्यूट हो जाएंगे। मतलब कि जो इफ के ब्लॉक में आपने कोड लिखा होगा वो आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। और अगर आपकी कंडीशन होती है फॉल्स तो यहाँ पे जो है एल्स पार्ट रहता है और एल्स पार्ट में जो भी कोड आपने लिखा होगा वो आपका एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो यहाँ पे कह सकते हैं कि दो कंडीशन यहाँ पे टेस्ट हो जाती हैं एक ही बार में। तो इसके सिंटैक्स की अगर बात करें तो यहाँ पे इफ रहता है और इफ के साथ में एक कंडीशनल एक्सप्रेशन रहेगा और जो भी statement आप चाहते हैं कि ये कंडीशन आपकी ट्रू हो, वो एग्जीक्यूट हो, वो आप दे देंगे इफ के ब्लॉक में, यहाँ पे डाल देंगे। और इसके बाद में जो है आप एल्स लिख देंगे और एल्स ब्लॉक में वो कोड ऑफ statement डालेंगे, मतलब वो statement यहाँ पे लिख देंगे जो आप चाहते हैं कि कंडीशन फॉल्स हो तो उस केस में यहाँ पे एग्जीक्यूट हो जाए। तो I hope इतनी चीज़ आपको समझ में आ रही होगी। तो चलिए इसको थोड़ा सा प्रोग्राम की हेल्प से और क्लियरली समझते हैं। यहाँ पे देखिए इस प्रोग्राम को, इस प्रोग्राम में मैंने क्या करा है, यहाँ पे जो है मैंने एक वेरिएबल लिया है ए नाम से और इसमें बोला है यूज़र से कि कोई भी नंबर इनपुट करो। अब यूज़र जो है कोई भी नंबर इनपुट कर देगा। फिर इसके बाद में मैंने जो है यहाँ कंडीशन लगा दी है, इफ ए जो है लेस देन और 200 से, तो क्या हो, तो प्रिंट हो जाए the number is less than 200। ये जो लाइन है वो यहाँ पे आ गई है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। इसके बाद में जो है मैंने एल्स पार्ट लगाया है और एल्स पार्ट में मैंने क्या दिया है, print the number is greater than 200। मतलब कि अगर यूज़र यहाँ पे एंटर करता है नंबर 200 से कम, तब तो आपकी कंडीशन ट्रू हो जाएगी और ये वाला पार्ट जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा, जो इफ वाला पार्ट है ये एग्जीक्यूट हो जाएगा। और अगर मान लो यूज़र ने एंटर करा 200 से ज़्यादा, तो क्या होगी, यहाँ पे कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और कंडीशन के फॉल्स होते ही क्या होगा, ये एल्स पार्ट में चला जाएगा और एल्स पार्ट में जो statement मैंने दिया है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, मतलब लिख के आ जाएगा the number is greater than 200। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं मैंने यहाँ एंटर करा है 789, 789 जैसे ही मैंने एंटर करा तो यहाँ मैसेज मिल गया the number is greater than 200, मतलब कि एल्स वाला पार्ट जो है वो एग्जीक्यूट हो गया है, इफ वाला पार्ट एग्जीक्यूट नहीं हुआ है क्योंकि कंडीशन यहाँ पे फॉल्स हो गई है। इसी तरीके से अगर एक प्रोग्राम और देखें तो यहाँ पे देखिए प्रोग्राम में क्या दे रखा है, create a Python program to enter a number and check if the number is positive और नेगेटिव। मतलब कि नंबर आपको चेक करना है कि कोई नंबर एंटर कराया यूजर ने वो पॉजिटिव है या फिर नेगेटिव है। तो इसके लिए हमने क्या करा है, यहाँ पे देखिए प्रोग्राम किस तरीके से बनाया है। नम नाम से एक वेरिएबल लिया है और यूज़र को बोला है कि कोई भी नंबर यहाँ पे एंटर कर दो। फिर इसके बाद में यहाँ पे कंडीशन लगा दी है कि जो नंबर एंटर करा है अगर वो लेस देन है किससे, जीरो से, तो क्या प्रिंट हो जाए, तो प्रिंट हो जाए the number is negative number. मतलब जीरो से अगर लेस देन है तो क्या होगा, नेगेटिव नंबर होगा। और अगर मान लो उसने एंटर करा जीरो से ज़्यादा, तो यहाँ पे एल्स पार्ट में हमने मैसेज दे दिया है the number is positive number. इस तरीके से मैसेज यहाँ पे दे दिया है। तो देखिए जैसे इस प्रोग्राम को एग्जीक्यूट करेंगे तो हम अगर एंटर करते हैं माइनस टेन, तो देखिए यहाँ पे दे देगा नंबर इज नेगेटिव नंबर, क्योंकि जो माइनस टेन है वो लेस देन है जीरो से, तो इसीलिए यहाँ पे ये वाला Statement हमारा प्रिंट हो जाएगा। और अगर मान लीजिए मैंने एंटर करा टेन, तो इस केस में हमें आउटपुट मिल जाएगा the number is positive number, मतलब कि जो नंबर हमने एंटर करा है वो हमारा पॉजिटिव नंबर है। तो यहाँ पे देखिए अगर आपकी कंडीशन ट्रू होती है तो आपका इफ वाला पार्ट एग्जीक्यूट होता है, मतलब इफ की बॉडी में जो कोड होता है वो एग्जीक्यूट होता है, और कंडीशन फॉल्स होती है तो एल्स की बॉडी में जो कोड रहता है वो आपका एग्जीक्यूट हो जाता है। तो चलिए इसको थोड़ा सा मैं आपको प्रैक्टिकली भी करके दिखा देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे करते हैं, तो मान लीजिए यहाँ पे एक प्रोग्राम मैं लेता हूँ कि अगर कोई पर्सन जो है उसकी एज 18 से ज़्यादा है तो वो वोट डाल सकता है, और 18 से कम है तो वोट नहीं डाल सकता है। तो इसके लिए क्या करेंगे, हम यहाँ पे प्रोग्राम लिख लेंगे। मैं यहाँ पे एज नाम से एक वेरिएबल ले लूँगा और यहाँ पे यूजर से एज को एंटर करवा लूँगा, इंटीजर टाइप का यहाँ पे वेरिएबल लूँगा मैं। तो यहाँ पे देता हूँ मैं इनपुट और यहाँ मैसेज देता हूँ एंटर योर एज। ठीक है, ये मैंने मैसेज दे दिया। इसके बाद में जो है यहाँ कंडीशन लगा देता हूँ, if age greater than और इक्वल कितना हो 18, मतलब 18 हो या 18 से ज़्यादा हो, तो उस केस में क्या हो, ब्लॉक बना लेते हैं और यहाँ पे देते हैं मैसेज। तो उस केस में क्या हो, देखिए उस केस में हमारा मैसेज प्रिंट हो जाए you are eligible to vote, मतलब कि आप एलिजिबल हैं वोट के लिए। अब अगर मान लीजिए यूजर एंटर करता है 18 से कम, मतलब ना ही उसने 18 एंटर करी और ना ही 18 से ज़्यादा एंटर करी, तो उस केस में हमारा मैसेज क्या प्रिंट हो, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे लगा देंगे एल्स पार्ट, यहाँ लिख देंगे एल्स और यहाँ पे इसकी बॉडी बना देंगे और यहाँ मैसेज दे देंगे प्रिंट और यहाँ पे लिख देंगे हम message you are not eligible to vote. ये मैसेज मैंने यहाँ पे दे दिया है। आई थिंक एलिजिबल की स्पेलिंग मैंने गलत कर दी है, सिंगल एल आएगा तो कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्पेलिंग पे ध्यान मत दीजिए, आप लोग बस कॉन्सेप्ट को समझिए। ठीक है, ये हमने कर दिया है। अब जो है मैं इसको सेव करता हूँ और इसको रन करता हूँ। देखिए तो मैंने जैसे रन कराया तो यहाँ पे देखिए आ गया है एंटर योर एज। तो मैं मान लीजिए एंटर करता हूँ 18, तो देखिए यहाँ पे आ जाएगा you are eligible to vote. Enter करता हूँ मैं तो देखिए आ गया you are eligible to vote. हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई है। हमने क्या कंडीशन लगाई है, हमने कंडीशन लगाई है एज क्या हो हमारी, या तो 18 के इक्वल हो या फिर 18 से ज़्यादा हो। ये कंडीशन हमने लगाई है तो हमारी कंडीशन सेटिस्फाई हो गई है। मतलब 18 से ज़्यादा तो नहीं है लेकिन 18 तो है, इक्वल का साइन मैंने यहाँ पे लगा दिया तो 18 के केस में भी हमारी कंडीशन ट्रू हो जाएगी। अब अगर मान लीजिए मैं 18 से ज़्यादा एंटर करता हूँ तब भी हमारी कंडीशन ट्रू होगी। देखिए मैं रन करता हूँ तो यहाँ पे इस बार मैं मान लीजिए कर देता हूँ 27, ठीक है, और एंटर करता हूँ तो देखिए इस बार भी क्या हो रहा है, you are eligible to vote. अब अगेन मैं इसको रन करता हूँ और यहाँ पे जो है मैं एंटर कर देता हूँ मान लीजिए 17, तो अब जो हमारी कंडीशन फॉल्स हो जाएगी और जैसी कंडीशन फॉल्स होगी तो एल्स वाला पार्ट जो है वो हमारा एग्जीक्यूट हो जाएगा। देखिए मैं एंटर करता हूँ तो यहाँ पे देख सकते हैं मैसेज आ गया है you are not eligible to vote. तो इस तरीके से जो है आपकी दो कंडीशन यहाँ पे टेस्ट हो रही हैं। तो आई होप आप लोगों को if else statement भी समझ में आ गया होगा। अब बात करते हैं if elif else की। तो देखिए if elif else जो है वो हम कब यूज़ करते हैं, if elif else को यूज़ करते हैं हम मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करने के लिए। जब आपको मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करना हो तो उस केस में if elif statement को यूज़ करते हैं, क्योंकि जो if else statement होता है वो मल्टीपल कंडीशन के लिए फिट नहीं बैठता है। यहाँ पे दो कंडीशन को टेस्ट करने के लिए तो आप if else को यूज़ कर सकते हैं, लेकिन उससे ज़्यादा के लिए आप if else को प्रॉपर तरीके से यूज़ नहीं कर सकते। तो मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करने के लिए यूज़ करते हैं हम if elif else. ये जो Statement है इनको हम यूज़ करते हैं मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करने के लिए। इसका सिंटैक्स देख लेते हैं। सिंटैक्स देखिए ये रहा। सिंटैक्स में क्या है, इफ लिखेंगे आप, फर्स्ट टाइम if लिखेंगे, फिर कंडीशन लगाएंगे, जो भी कंडीशन आप चाहते हैं लगाना वो लगाएंगे, उसके बाद में उसकी बॉडी बनाएंगे और आप चाहते हैं कि अगर ये कंडीशन ट्रू हो तो कौन सा Statement एग्जीक्यूट हो वो आप यहाँ पे लिख देंगे। अब अगर आप चाहते हैं ये कंडीशन ट्रू ना हो तो दूसरी कंडीशन आप लगाएंगे और दूसरी कंडीशन के लिए आप यहाँ पे लिखेंगे elif, और elif लिखने के बाद में यहाँ पर सेकंड कंडीशनल एक्सप्रेशन लगा देंगे, जो भी कंडीशन आपको सेकंड लगानी है वो लगा देंगे और इसकी बॉडी बना के आप यहाँ पे Statement लिख देंगे कि अगर ये कंडीशन ट्रू होती है तो यहाँ पे ये वाला Statement एग्जीक्यूट हो जाए। इसी तरीके से अगर आपको थर्ड कंडीशन लगानी है तो फिर आप elif लिखेंगे, फिर यहाँ पे थर्ड कंडीशन लगा देंगे और उसके अंदर Statement डाल देंगे। ऐसी फोर्थ कंडीशन लगानी है तो फिर elif लिखेंगे, फिर फोर्थ कंडीशन दे देंगे और इसके अंदर Statement डाल देंगे। जितनी भी कंडीशन आपको यहाँ पे लगानी है सबको आप elif करके लगा सकते हैं, कितनी भी कंडीशन आप यहाँ पे elif करके लगा सकते हैं। और लास्ट में जो है आप एल्स लिख देंगे कि अगर आप चाहते हैं कि इनमें से कोई सी भी कंडीशन अगर ट्रू ना हो तो यहाँ पे जो है एल्स पार्ट एग्जीक्यूट हो जाए, मतलब कि जो एल्स पार्ट में Statement डाला गया हो वो एग्जीक्यूट हो जाए। मतलब कोई प्रिंट Statement हो सकता है या कोई भी कोड हो सकता है कि अगर इनमें से कोई सी कंडीशन आपकी ट्रू नहीं हुई तो ये आपका एल्स पार्ट एग्जीक्यूट हो जाए। तो चलिए इसको प्रोग्राम की हेल्प से और क्लियरली समझते हैं।
यहाँ पे देखिए, मान लीजिए एक प्रोग्राम आपको दिया जाए, क्या है प्रोग्राम? प्रोग्राम में लिखा है write a Python program to display the name of day according to the number given by the user. मतलब क्या है यहाँ पे इस प्रोग्राम में आपको डे के नेम प्रिंट कराने हैं कि यूज़र कोई भी नंबर एंटर करे तो उसके अकॉर्डिंग जो है वो डे प्रिंट हो जाए। अगर मान लीजिए वन एंटर करता है तो मंडे हो जाए, टू एंटर करता है ट्यूसडे हो जाए, थ्री एंटर करता है तो वेडनेसडे हो जाए। इस तरीके से जो है आपके डे आ जाए वीक के। तो इसके लिए जो प्रोग्राम है वो किस तरीके से बनेगा, पहले प्रोग्राम को देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए प्रोग्राम ये रहा। तो इसके लिए जो है यहाँ पे एक वेरिएबल ले लिया ए नाम से और यहाँ पे यूजर को मैसेज दे दिया है कि आप जो है डे का नंबर एंटर करो। कोई भी नंबर जो है वो यहाँ पे एंटर करेगा यूज़र। जैसे ही एंटर करेगा तो वो नंबर जो है वो आपकी कंडीशन के अकॉर्डिंग यहाँ पे टेस्ट होगा। किस तरीके से टेस्ट होगा, हमने पहली कंडीशन लगाई है if A equal equal one. मतलब क्या है, जो यहाँ पे ए के अंदर यूजर ने नंबर एंटर कराया है वो अगर आपका वन होता है तो क्या प्रिंट हो जाए मंडे। इसी तरीके से यहाँ पे सेकंड कंडीशन लगा दी elif में, अगर वो नंबर आपका टू है तो यहाँ पे ट्यूसडे हो जाए, और अगर वो नंबर थ्री है तो यहाँ पे वेडनेसडे हो जाए, फोर है तो थर्सडे हो जाए, फाइव है तो फ्राइडे हो जाए, और सेवन है तो संडे हो जाए। और अगर इनमें से कुछ भी नहीं है तो यहाँ पे देखिए मैंने एल्स पार्ट में डाल दिया है इनवैलिड ऑप्शन। अगर इनके अलावा कुछ और नंबर वो एंटर करता है तो यहाँ पे प्रिंट हो जाएगा इनवैलिड ऑप्शन। तो जैसे इस प्रोग्राम को रन करा जाएगा तो यहाँ पे देखिए मान लीजिए यूजर ने एंटर करा फाइव, तो जैसे ही फाइव एंटर करेगा तो फाइव नंबर पे क्या जाएगा, फ्राइडे यहाँ पे आपको आउटपुट में मिल जाएगा। तो आई होप आप लोगों को प्रोग्राम समझ में आ रहा होगा। अगर नहीं समझ में आ रहा है तो इसको और प्रैक्टिकली मैं करके दिखा देता हूँ। देखिए यहाँ पे करते हैं। तो यहाँ पे करने के लिए क्या करता हूँ मैं, यहाँ पे एक ले लेता हूँ वेरिएबल। मान लीजिए मैं ले लेता हूँ यहाँ पे ए नाम से एक वेरिएबल, और यहाँ पे ले लेता हूँ इंटीजर टाइप का वेरिएबल, और यहाँ पे एंटर करवाता हूँ यूजर से नंबर। मैं देता हूँ इनपुट और मैसेज देता हूँ यूजर को एंटर द डे नंबर, कि कौन सा डे का नंबर आपको प्रिंट कराना है, मतलब कौन से नंबर पे कौन सा डे आया वो यहाँ पे नंबर आप दे दीजिए। तो यहाँ पे नंबर दे देगा यूज़र कोई भी, और यहाँ पे हम लगा देंगे condition if A equal equal क्या हो वन। अगर वन है आपका ए इक्वल इक्वल तो यहाँ पे क्या हो जाए, प्रिंट हो जाए हमारा मंडे, मंडे, ठीक है। इसके बाद में हम लगाएंगे यहाँ पे elif, और elif में हम लिख देंगे ए अगर है इक्वल इक्वल किसके, टू के, तो क्या हो, तो प्रिंट हो जाए हमारा, क्या प्रिंट हो जाए, यहाँ पे प्रिंट हो जाए हमारा ट्यूसडे, ट्यूसडे। इस तरीके से मैंने यहाँ पे दे दिया। इसी तरीके से इसको कॉपी पेस्ट कर लेता हूँ मैं, कॉपी कर लेता हूँ इसको और यहाँ पे कर देता हूँ मैं पेस्ट।
यहाँ पे कर देता हूँ पेस्ट और यहाँ पे कर देता हूँ मैं थ्री एंड यहाँ पे कर देता हूँ वेडनेसडे एंड इसी तरीके से यहाँ पे कर देता हूँ मैं थर्सडे और यहाँ पे कर देता हूँ मैं फ्राइडे एंड यहाँ कर देता हूँ सैटरडे, ठीक है। और इसके बाद में जो है मैं लगा देता हूँ यहाँ पे एल्स पार्ट और इसके बाद में यहाँ पे लगा देता हूँ एल्स पार्ट कि अगर इनमें से कुछ भी एंटर नहीं होता है तो यहाँ पे क्या प्रिंट हो, यहाँ पे प्रिंट हो जाए इनवैलिड ऑप्शन। तो मैं यहाँ देता हूँ प्रिंट और यहाँ कर देता हूँ इनवैलिड ऑप्शन, ठीक है। इसके बाद में इसको सेव कर देते हैं और इसको रन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए हमारा प्रोग्राम चल गया है, बोल रहा है एंटर द डे नंबर. तो यहाँ पे मान लीजिए मैं कर देता हूँ फाइव, जैसे एंटर करूँगा तो फाइव नंबर पे जो भी डे होगा वो प्रिंट हो जाएगा। देखिए करता हूँ तो यहाँ पे हमारी कुछ कंडीशन गलत हो गई है, यहाँ पे आ रहा है इनवैलिड ऑप्शन। तो इनवैलिड ऑप्शन क्यों आ रहा है, क्योंकि यहाँ पे जो है हमने कंडीशन चेंज नहीं करी है। यहाँ पे हमने सिर्फ डे के नेम चेंज कर दिए और नंबर चेंज नहीं करे हैं। तो यहाँ पे जो है फोर हो जाएगा और यहाँ पे हो जाएगा फाइव। कैसी बेवकूफ़ी करी है मैंने यहाँ पे, यहाँ पे हो जाएगा सिक्स एंड इसके बाद में जो हमारा पूरा ठीक है। तो अब जो है इसको दोबारा से रन करते हैं। तो यहाँ पे देखिए दोबारा से रन कर दिया है मैंने। अब एंटर करता हूँ मैं फाइव, ठीक है। तो यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं फ्राइडे यहाँ पे आउटपुट में आ चुका है। इसी तरीके से अगर मैं इसको दोबारा से रन करूँ, यहाँ पे एंटर करता हूँ थ्री, तो यहाँ पे देखिए थ्री पे वेडनेसडे आ गया है। और अगर मैं एंटर करता हूँ कुछ और ऑप्शन, मान लीजिए मैं एंटर कर देता हूँ यहाँ पे टेन, तो देखिए आ जाएगा इनवैलिड ऑप्शन। तो इस तरीके से जो है आप प्रोग्राम को बना सकते हैं। जब भी आपको मल्टीपल कंडीशन को टेस्ट करना हो तो आप if elif else को यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप आप लोगों को if elif else का भी यूज़ समझ में आ गया होगा। तो अब जो है ये हमारे पूरे Selection Statement कंप्लीट हो चुके हैं, मतलब कि जो Selection Construct था वो हमारा पूरा कंप्लीट हो गया है। अब हम बात करते हैं इटरेशन की, कि इटरेशन Construct जो है वो क्या करता है और किस तरीके से जो हम Statement का इटरेशन कर सकते हैं। तो स्टूडेंट इटरेशन Construct को हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज की इस वीडियो को यहीं पे एंड करते हैं। नेक्स्ट वीडियो को हम यहीं से कंटिन्यू करेंगे और डिस्कस करेंगे इटरेशन Construct को। बेसिकली ये लूपिंग Construct होते हैं, तो इनको हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So student that's it for this video, thanks for watching.